Hello friends, welcome to JANI TALKS। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं HP TET का प्रीवियस ईयर का पेपर, HP TET arts का ये जो प्रीवियस ईयर का पेपर रहने वाला है। दोस्तों ये जो एग्ज़ाम हुआ था मे बी 2019 में हुआ था। आप देख सकते हैं यहाँ पर 2018 लिखा हुआ है, शायद 2018 या 19 का ये एग्ज़ाम था। तो आज हम इसका प्रीवियस ईयर का पेपर जो है HP TET का वो डिस्कस करने वाले हैं। और दोस्तों इसमें हम 90 प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं। आपको पता है जो 60 क्वेश्चन है वो सोशल स्टडी सेक्शन से और बाकी जो 30 क्वेश्चन है वो जनरल अवेयरनेस सेक्शन से रहने वाले हैं। माफ़ करना दोस्तों, थोड़ा सा इसमें क्लैरिटी जो है वो कम है, क्योंकि ये जो पेपर था काफ़ी पुराना था और उसमें जो हमें पेपर ये मिला है दोस्तों तो उसकी जो क्लैरिटी थी बहुत कम थी। लेकिन मैं आपको प्रश्न को बता दूंगा, आपने जो प्रश्न है ये ध्यान से सुनने हैं। और दोस्तों अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना, जिसका जो लिंक है आपको कमेंट में भी मैं पिन कर दूंगा और डिस्क्रिप्शन में भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। फर्स्ट क्वेश्चन है 61 क्वेश्चन से, भारत में संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो दोस्तों ये करता है जो भारत का भारत की संसद होती है उसका जो संयुक्त अधिवेशन है ये बुलाया तो जाता है राष्ट्रपति के द्वारा, लेकिन उसकी जो अध्यक्षता है दोस्तों वो लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा करी जाती है। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, लोकसभा अध्यक्ष यानी कि स्पीकर ऑफ लोकसभा। अध्यक्षता पूछी जाएगी तो लोकसभा अध्यक्ष होगा। और अगर बुलाया जाता है जो ज्वाइंट सेशन है पार्लियामेंट का, ये बुलाया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा। और ये ज्वाइंट सेशन जो है ये अनुच्छेद 108 के तहत बुलाया जाता है। तो इससे जुड़ी इतनी बातें आपने याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान का कौन सा संशोधन अधिनियम एक मिनी संविधान के नाम से जाना जाता है? Which of the following constitutional amendment act was said to be a mini constitution? तो दोस्तों जो मिनी संविधान के रूप में जाना जाता है वो है बयालीसवां संविधान संशोधन। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? तो ये हुआ था दोस्तों 1976 में, 1976 में। और बयालीसवां संविधान संशोधन को मिनी संविधान कहा जाता है, मिनी संविधान संशोधन कहा जाता है। और बात करें दोस्तों इसमें, इसमें एक समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता तीन शब्द जो थे वो जोड़े गए थे इस संविधान संशोधन के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन को, सॉरी यहाँ पर है, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई? तो विश्व व्यापार संगठन यानी कि जो डब्ल्यू टी ओ है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी जो स्थापना हुई थी दोस्तों वो हुई थी 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को। तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे।
और बात करें दोस्तों डब्ल्यूटीओ की, तो 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को डब्ल्यूटीओ का फॉर्मेशन हुआ। इससे पहले दोस्तों इसका जो नाम था वो था गेट, यानी कि जी ए डबल टी ई इसका नाम था। और इसकी जो फुल फॉर्म थी दोस्तों वो थी general agreement on tariff and trade. और इसकी जो स्थापना हुई थी दोस्तों वो हुई थी उन्नीस सौ सैंतालीस में इसकी स्थापना हुई थी, लेकिन पूर्णतः इसने कार्य करना 1 जनवरी 1948 से इसने कार्य करना प्रारंभ किया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुट निरपेक्ष आंदोलन का पहला शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो दोस्तों जो गुट निरपेक्ष आंदोलन था, नॉन अलाइनमेंट अलाइनमेंट मूवमेंट जो था दोस्तों, इसका जो पहला सम्मेलन हुआ था वो हुआ था बेलग्रेड में। ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा, यहाँ पर लिखा हुआ है बेलग्रेड, बेलग्रेड में हुआ था, युगोस्लाविया की राजधानी। और बात करें दोस्तों नॉन अलाइंड मूवमेंट की, तो इसका जो फॉर्मेशन हुआ वो हुआ था 1961 में। तो आपको मैं एडिशनल जो इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ ये भी आपने याद करनी है, नेक्स्ट एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। नेक्स्ट है, भारत अमेरिका का परमाणु करार किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों भारत और अमेरिका का जो परमाणु करार है, इंडिया यूएस न्यूक्लियर डील जो है ये जाना जाता है दोस्तों 123 यानी कि 123 एग्रीमेंट के नाम से। तो ऑप्शन इसका बी जो है वो सही हो जाएगा, 123 एग्रीमेंट के नाम से जाना जाता है भारत अमेरिका का परमाणु करार। तो कब हुआ था दोस्तों? तो ये हुआ था 2005 में। और उसमें जो भारत के प्रधानमंत्री थे वो थे दोस्तों मनमोहन सिंह, और जो अमेरिका के राष्ट्रपति थे वो थे जॉर्ज बुश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कश्मीर में शालीमार और निशांत बागों को किस मुगल सम्राट ने बनवाया था? तो दोस्तों कश्मीर में जो शालीमार और निशांत बाग है इसका निर्माण करवाया था जहांगीर ने। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, जहांगीर के द्वारा करवाया गया था शालीमार और निशांत बागों का निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची स्तूप किसने बनाया था? तो दोस्तों जो सांची स्तूप है यह बनाया गया था महान मौर्य शासक अशोक के द्वारा। ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा, अशोक के द्वारा। और कहाँ है दोस्तों सांची स्तूप? तो ये है मध्य प्रदेश के दोस्तों सांची, सांची में, यानी कि जो मध्य प्रदेश का रायसेन जिला है वहाँ पर है। और दोस्तों किस नदी के किनारे है दोस्तों ये है? तो ये जो पड़ता है सांची आपका, ये पड़ता है दोस्तों बेतवा नदी के किनारे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी के लोग किसकी पूजा करते थे? तो जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे वो करते थे दोस्तों पशुपति की पूजा। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, पशुपति। अगर यहाँ पर पशुपति नहीं होता तो दोस्तों यहाँ पर होना था मातृ देवी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य ने सबसे पहले निम्नलिखित में से किस धातु का प्रयोग किया? तो सबसे पहले मनुष्य के द्वारा जो धातु प्रयोग करी गई थी दोस्तों वो थी तांबा। तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, तांबा इसका सही आंसर है। लोहे का जो जानकारी थी दोस्तों वो काफ़ी बाद में पर्याप्त लोगों को मिली थी। जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे उन्होंने सबसे पहले तांबा का प्रयोग किया था।
नेक्स्ट है, अविश्वास प्रस्ताव संसद के किस सदन में प्रस्तुत किया जाता है? तो दोस्तों जो अविश्वास प्रस्ताव है ये संसद के दोनों सदनों में पेश किया जाता है, तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, दोनों सदनों में। और अविश्वास प्रस्ताव जो है दोस्तों यह विपक्ष द्वारा पेश किया जाता है, यानी कि जो वर्तमान सरकार है उसको गिराने के लिए अविश्वास प्रस्ताव का अविश्वास प्रस्ताव जो है वो पेश किया जाता है। पहली बार ये पेश किया गया था दोस्तों नाइनटीन सिक्सटी, 1963 में पेश किया गया था दोस्तों। ये विश्वास प्रस्ताव जो है इसकी बात करें तो 1963 में पहली बार पेश किया गया था और किसके द्वारा? जेपी कृपलानी के द्वारा और जवाहरलाल नेहरू के उसमें पेश किया गया था। और बात करें किसके इसमें सबसे ज़्यादा अविश्वास प्रस्ताव पेश किए गए थे, जो दोस्तों इंदिरा गांधी थी उसके विरोध में, उनकी सरकार के विरोध में सबसे ज़्यादा अविश्वास प्रस्ताव पेश किए गए थे। नेक्स्ट है, वित्त आयोग का गठन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया जाता है? दोस्तों वित्त आयोग का गठन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 के अंतर्गत किया जाता है। ऑप्शन इसका बी जो है वो सही हो जाएगा, आर्टिकल 280। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नदी को भारत में दक्षिण की गंगा कहा जाता है? तो दोस्तों जो गोदावरी रिवर है इसको दक्षिण की गंगा कहा जाता है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, गोदावरी रिवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काली मिट्टी किस फसल के बढ़ने के लिए अच्छी होती है? तो दोस्तों जो काली मिट्टी है, ब्लैक सोइल जो है कपास की फसल के लिए अच्छी होती है। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, कपास। और बात करें कपास की खेती कहाँ होती है ज़्यादातर, तो दोस्तों महाराष्ट्र और जो गुजरात का एरिया है उसमें काफ़ी ज़्यादा कपास की खेती होती है, क्योंकि वहाँ की मिट्टी जो है वो ब्लैक है। नेक्स्ट है दोस्तों, हिमाचल के किस शहर को हिमाचल का बनारस कहा जाता है? तो हिमाचल का बनारस कहा जाता है मंडी को। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, मंडी। नेक्स्ट है, छोटी काशी कहें या फिर मंडी, छोटी काशी कहें या फिर बनारस कहें, तो इसका ऑप्शन ए होगा मंडी। नेक्स्ट है, भूकंप का मुख्य कारण है। तो आपको बताना है दोस्तों भूकंप का मुख्य कारण क्या है। तो भूकंप का जो मेन कारण है वो है टेक्टोनिक फोर्सेस, यानी विवर्तनिक बल। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, विवर्तनिक बल। नेक्स्ट है, किस मौलिक अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान की आत्मा और हृदय कहा है? तो दोस्तों जो संविधान संवैधानिक उपचारों का अधिकार है आर्टिकल 32 में जो आता है दोस्तों, इसी को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान की आत्मा और हृदय कहा है। तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। इसके तहत दोस्तों 5 रिट जारी करी जाती हैं। नेक्स्ट है, निर्वाचन आयोग भारत में किसके अधीन कार्य करता है? तो दोस्तों निर्वाचन आयोग जो है ये भारत में किसके अधीन कार्य करता है? तो दोस्तों ये अपने आप में एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। तो दोस्तों इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। और बात करें निर्वाचन आयोग की, तो दोस्तों आर्टिकल 324 से लेकर 329 तक इसमें इसका वर्णन है जो निर्वाचन आयोग है। और बात करें जो इसके कौन सा भाग के अंतर्गत आता है, तो ये है भाग 15 में निर्वाचन आयोग का वर्णन है, इलेक्शन कमीशन का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय का कार्य किस वर्ष शुरू हुआ? तो दोस्तों जो सुप्रीम कोर्ट है इसने कार्य करना शुरू किया था जब भारतीय संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को। तो ऑप्शन इसका ए जो है वो सही हो जाएगा 1950। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान में शिक्षा का विषय किस सूची में है? तो दोस्तों जो शिक्षा का विषय है आपको ज्ञात होगा, जो संविधान है हमारे संविधान में जो अनुसूची सात है उसके अंतर्गत तीन सूचियां आती हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो शिक्षा जो है दोस्तों वर्तमान में समवर्ती सूची का विषय है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, समवर्ती सूची। 1976 से पहले दोस्तों जो शिक्षा था यह है राज्य सूची का विषय था, लेकिन जब 1976 में बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ तो उसमें शिक्षा है इसको समवर्ती सूची में डाल दिया गया। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय सॉरी भारतीय राष्ट्रीय ध्वज कब अपनाया गया? आपको बताना है भारतीय राष्ट्रीय ध्वज कब अपनाया गया। तो ये अपनाया गया था दोस्तों 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा के द्वारा। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, मैकमोहन सीमा रेखा किन देशों के बीच स्थित है? तो दोस्तों जो मैकमोहन सीमा रेखा है ये है भारत और चीन के बीच। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। कब खींचा गया था दोस्तों इसको? 1914 में। ये इसका जो निर्धारण हुआ था वो कहाँ से हुआ था? तो शिमला से हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारछू झील कहाँ पर स्थित है? दोस्तों पारछू झील जो है यह है तिब्बत में। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, तिब्बत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का मैनचेस्टर किस शहर को कहा जाता है? तो भारत का जो मैनचेस्टर है वो कहा जाता है दोस्तों अहमदाबाद को। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। और नॉर्थ का मैनचेस्टर दोस्तों कानपुर को कहा जाता है। और आप कमेंट करके बताएं जो दक्षिण भारत है उसका मैनचेस्टर किसे कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ बहत्तर में हुए शिमला समझौते पर हस्ताक्षर किसने किए? तो दोस्तों उन्नीस सौ बहत्तर में जो शिमला समझौता हुआ था इस पर जो हस्ताक्षर करे गए वो करे गए थे इंदिरा गांधी एवं जुल्फिकार अली भुट्टो के द्वारा, भारत के प्रधानमंत्री और पाकिस्तान के द्वारा। तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, इंदिरा गांधी वह जुल्फिकार अली भुट्टो के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर हिंदी में टाइपिंग मिस्टेक है, इंग्लिश में पढ़ेंगे। नो अपील, नो वकील एंड नो दलील, these word are related to. दोस्तों बिना बिना अपील, ना, बिना दलील और बिना वकील के लिए ये जो कथन संबंधित है ये संबंधित है दोस्तों ऑप्शन बी सही हो जाएगा, रॉलेट एक्ट से संबंधित है। दोस्तों इसके तहत किसी भी व्यक्ति को कोई भी अपील, वकील और दलील करने का अधिकार प्राप्त नहीं था, तो बिना किसी भी वारंट के दोस्तों व्यक्ति को गिरफ्तार किया जा सकता था। तो कब हुआ था दोस्तों? रॉलेट एक्ट 1919 में पारित हुआ था। इसे काला कानून भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, बलवंत राय मेहता समिति का संबंध निम्न में से किससे है? तो दोस्तों जो बलवंत राय मेहता समिति थी इसका जो संबंध है वो है पंचायती राज व्यवस्था से। ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, सॉरी ए सही हो जाएगा, पंचायती राज व्यवस्था। और दोस्तों जो पंचायती राज व्यवस्था ये बलवंत राय मेहता समिति थी, इस ये कब इसने कब कमेटी गठित हुई थी? तो ये 1957 में गठित हुई थी दोस्तों, बलवंत राय मेहता की अध्यक्षता में। और इसने त्रिस्तरीय जो पंचायती राज व्यवस्था था उसका प्रस्ताव रखा था। तीन स्तर कौन कौन से थे दोस्तों? तो दोस्तों ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति और जो जिला स्तर है, जिला स्तर पर थी जिला परिषद। तो आपने ये याद रखना है। नेक्स्ट है, भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया? ये लागू किया गया 2005 में। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, 2005 में right to information act. Next है, निम्नलिखित में से किसे भारत का पहला लोकपाल नियुक्त किया गया? तो भारत का पहला लोकपाल नियुक्त किया गया था न्यायाधीश पीसी घोष यानी कि पिनाकी चंद्र घोष को। ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, न्यायाधीश पीसी घोष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रशासन की बुनियादी क्षेत्रीय इकाई निम्नलिखित में से क्या है? दोस्तों Indian system which is the basic unit of administration वो है डिस्ट्रिक्ट। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, डिस्ट्रिक्ट जो है वो बुनियादी क्षेत्रीय इकाई है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस क्रांति को अक्टूबर की क्रांति कहा जाता है? तो जो रशियन रशियन रिवोल्ट है दोस्तों उन्नीस सौ सतारह में हुई थी रूस क्रांति। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, बोल्शेविक क्रांति भी कहा जाता है। तो दोस्तों उसे अक्टूबर क्रांति के, के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, नगर निगम और पंचायत के चुनाव कौन करवाता है? तो दोस्तों जो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन और पंचायत के इलेक्शन होते हैं वो राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा करवाए जाते हैं। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, राज्य निर्वाचन आयोग। नेक्स्ट है, संविधान का परिचय देती है या फिर देता है। तो दोस्तों जो संविधान है इसका जो परिचय है, इंट्रोडक्शन है, वो कौन देता है? वो है प्रियम्बल यानी कि प्रस्तावना। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, प्रस्तावना। संविधान की आत्मा भी कहा जाता है प्रस्तावना को। नेक्स्ट है, बाबा कांशीराम को पहाड़ा दी बुलबुल उपाधि किसने दी? तो ये उपाधि दी गई थी दोस्तों सरोजनी नायडू के द्वारा। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, सरोजनी नायडू। नेक्स्ट है, ब्लैक पैगोडा स्थित है। तो दोस्तों ब्लैक पैगोडा जो है ये कहा जाता है जो कोणार्क का सूर्य मंदिर है, तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, कोणार्क में है ब्लैक पैगोडा। नेक्स्ट है दोस्तों, डाइट किस देश की संसद है? दोस्तों आपको थोड़ा सा आइडिया लग रहा होगा कि कौन से टॉपिक से किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आपने अपने एग्जाम के लिए इन्हीं टॉपिक को पढ़कर जाना है। तो डाइट जो है दोस्तों जापान की संसद का नाम है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, जापान। बात करें रूस की संसद का नाम तो वो है ड्यूमा। और दोस्तों चाइना की बात करें तो इसका होगा नेशनल पीपल असेंबली, इसी तरह से है, माफ़ करना अगर। और जो नॉर्वे है दोस्तों इसका स्टोर्टिन इससे संबंधित है, इसी तरह का नाम है नॉर्वे की संसद का।
नेक्स्ट है, प्रधान याम्योत्तर का मान है। दोस्तों जो प्राइम मेरिडियन है वो कहा जाता है जीरो डिग्री को। ऑप्शन ए जो सॉरी बी जो है वो सही हो जाएगा, जीरो डिग्री को प्रधान याम्योत्तर कहा जाता है, यानी कि मीन ग्रीनविच भी ग्रीनविच जो है दोस्तों इसी को कहा जाता है। नेक्स्ट है, पटन घाटी कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों लाहौल स्पीति में। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, लाहौल स्पीति। पटन घाटी को दोस्तों चंद्रभागा घाटी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, वेदों की ओर लौटो, ये प्रसिद्ध नारा किसने दिया था? तो ये जो नारा है ये दिया था स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, स्वामी दयानंद सरस्वती। और दोस्तों स्वामी दयानंद जो सरस्वती थे इन्होंने आर्य समाज की स्थापना भी करी थी। नेक्स्ट है, सती प्रथा पर पाबंदी कब लगाई गई थी? सती प्रथा पर जो पाबंदी लगाई गई वो लगाई गई थी अठारह सौ उनतीस में। ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, अठारह सौ उनतीस में। और कौन थे उसमें भारत के गवर्नर जनरल? तो दोस्तों वो थे लॉर्ड विलियम बेंटिक। इन्होंने सती प्रथा पर पाबंदी लगाई थी राजा राममोहन राय के प्रयास से। नेक्स्ट है, भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? तो जो भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम है ये लागू हुआ था 1972 में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, 1972। नेक्स्ट है, महाभारत में कुल कितने श्लोक हैं? दोस्तों महाभारत में जो कुल श्लोक की संख्या है वो एक लाख के पार है, तो ऑप्शन इसका ए जो है वो सही हो जाएगा, एक लाख। नेक्स्ट है, मानचित्र पर जलाशयों को दिखाने के लिए किस रंग का प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है दोस्तों नीले रंग का। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, नीले रंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कपास मिलों की सबसे अधिक संख्या है। तो कपास मिलों की जो सबसे अधिक संख्या है दोस्तों वो है मुंबई में। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। और उसके बाद दोस्तों अहमदाबाद का स्थान आता है। अगला प्रश्न है, लुम्बिनी में किसका जन्म हुआ था? तो दोस्तों लुम्बिनी में जो जन्म हुआ था वो हुआ था गौतम बुद्ध का। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। कहाँ है लुम्बिनी? तो ये है दोस्तों नेपाल में। कब हुआ था महात्मा बुद्ध का जन्म? तो पाँच सौ तिरसठ बीसी में हुआ था। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। उसमें जो आरबीआई के गवर्नर थे दोस्तों तो वो कौन थे? एल के झा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग क्या है? तो दोस्तों नीति आयोग जो है यह है एक नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, तो ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। जो प्लानिंग कमीशन था, योजना आयोग, उसके स्थान पर दोस्तों नीति आयोग की स्थापना करी गई है। तो आप कमेंट करके बताएं भारत में नीति आयोग की स्थापना कब करी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नरोरा परमाणु ऊर्जा केंद्र किस राज्य में है? तो दोस्तों जो नरोरा परमाणु ऊर्जा केंद्र है ये है भारत के बुलंदशहर यानी कि यूपी में। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, यूपी इसका सही आंसर हो जाएगा, उत्तर प्रदेश।
नेक्स्ट है, अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाने वाले वनों को क्या कहते हैं? तो उनको कहा जाता है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर दें। क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की धारा सतारह से क्या अभिप्राय है? यहाँ पर धारा सतारह नहीं होना था दोस्तों, यहाँ होना था आर्टिकल 17, यानी कि यहाँ पर आर्टिकल सेवन सेवनटीन दिया हुआ है, यानी कि अनुच्छेद 17। धारा और अनुच्छेद में काफ़ी डिफरेंस होता है। तो आर्टिकल 17 जो बात करता है वो करता है बात दोस्तों अनटचेबिलिटी की, यानी कि छुआछूत की। तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। इसके तहत दोस्तों छुआछूत समाप्त कर दिया गया है। नेक्स्ट है, भारत में कौन सा क्षेत्र राष्ट्रीय आय का सबसे बड़ा स्रोत है? राष्ट्रीय आय का जो सबसे बड़ा स्रोत है दोस्तों वो है सर्विस सेक्टर। ऑप्शन इसका सी जो है वो सही हो जाएगा, सेवा क्षेत्र। नेक्स्ट है, सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की गति को क्या कहा जाता है? तो उस गति को कहा जाता है दोस्तों परिक्रमण, यानी कि रोटेशन, सॉरी रिवोल्यूशन कहा जाता है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और घूर्णन कहा जाता है दोस्तों जो पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है। नेक्स्ट है, कांडला बंदरगाह कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों गुजरात में। ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, गुजरात में स्थित है कांडला बंदरगाह। इसको जुआरी बंदरगाह भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति पद के लिए न्यूनतम निर्धारित आयु कितनी है? तो मिनिमम जो एज है राष्ट्रपति के इलेक्शन के लिए वो है 35 ईयर। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। और प्रधानमंत्री के लिए दोस्तों 25 वर्ष है। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किसने लागू किया? तो ये लागू किया था दोस्तों लॉर्ड लिटन ने। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। कब हुआ था? तो 1878 में लागू हुआ था दोस्तों। इसके तहत दोस्तों जो भारत के समाचार पत्र वगैरह थे उन पर बैन लगाया जाता था और इसको जो खत्म किया वो किया दोस्तों लॉर्ड रिपन के द्वारा। नेक्स्ट है, लैप्स नीति का प्रारंभ किसने किया? तो लैप्स नीति जो, जो थी ये लॉर्ड डलहौजी के द्वारा लागू करी गई थी। ऑप्शन बी। इसके, इसके तहत दोस्तों राज्य अधिग्रहण कर लिया जाता था, यानी कि राज्य को हड़प लिया जाता था, इसे हड़प नीति भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, भरतनाट्यम किस राज्य का प्रसिद्ध नृत्य है? तो ये है तमिलनाडु का। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेरिनो एक प्रजाति है। तो मेरिनो एक प्रजाति है दोस्तों भेड़ की, यानी कि शिप। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, भेड़ की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा किस अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटाया गया? तो दोस्तों चौवालीसवां संविधान संशोधन जो हुआ था ये हुआ था 1978 में हुआ था और इसके तहत जो संपत्ति का अधिकार था इसको मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया था, इसको एक लीगल राइट बना दिया गया था और वर्तमान में यह है आर्टिकल 300 ए में इसको शामिल किया गया है। नेक्स्ट है दोस्तों, राष्ट्रीय कैडेट कोर का गठन कब हुआ? तो एनसीसी जो है इसका गठन हुआ था 1948 में। ऑप्शन बी सही हो जाएगा 1948। और दोस्तों इसकी जो फाउंडर थे दोस्तों वो थे एन एच एन कुंजरू, यानी कि हृदयनाथ कुंजरू जो थे वो इसके फाउंडर थे। आप कमेंट करके बताएं एनसीसी का मोटो क्या है। नेक्स्ट है, कौन सा प्रत्यक्ष कर नहीं है? दोस्तों इनमें से जो इनडायरेक्ट टैक्स नहीं है वो है इनकम टैक्स, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। बाकी जो एग्जाम्पल है वो इनडायरेक्ट डायरेक्ट टैक्स से एग्जाम्पल है, यानी कि जो इनमें पूछा गया था आपको कौन सा अप्रत्यक्ष कर नहीं है, यानी कि डायरेक्ट टैक्स है, तो दोस्तों सेवा कर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अब दोस्तों जनरल नॉलेज सेक्शन जो है इसकी शुरू होती है। हिमाचल प्रदेश में लोक मित्र केंद्र निम्नलिखित में से कौन सा काम करते हैं? तो ये सभी काम हैं लोक मित्र केंद्र करते हैं बिजली के बिल जमा करना, पानी के बिल जमा करना और जमाबंदी की प्रतिलिपि निकालना। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश में राज्य सड़क परिवहन द्वारा ग्रीन कार्ड धारकों को एचआरटीसी बसों में कितने परसेंट छूट दी जाती है? तो ग्रीन कार्ड के तहत दोस्तों 25% की छूट मिलती है। नेक्स्ट है, कल्याण सोना, सोनालिका और आर आर ट्वेंटी वन किस फसल की किस्में हैं? तो ये हैं गेहूं की किस्में, यानी कि व्हीट की। ऑप्शन ए सही हो जाएगा गेहूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कांग्यांग, बाक्यांग और बियांगचू किस जिले के नृत्य हैं? तो ये जो नृत्य हैं फेमस नृत्य हैं किन्नौर जिले के। ऑप्शन ए सही हो जाएगा किन्नौर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाटकोटी, निचार और सराहन के बीच क्या समानता पाई जाती है? तो दोस्तों हाटकोटी, निचार और सराहन के बीच समानता है कि यहाँ पर देवी की पूजा का स्थान जो है वो सेम है। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, एक ही देवी की पूजा करी जाती है इन तीनों स्थानों पर। नेक्स्ट है, नागालैंड के लोक नृत्य का क्या नाम है? दोस्तों इनमें से जो नागालैंड का नृत्य है वो है चोंग, तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा चोंग। बात करें युद्ध नृत्य की दोस्तों, यह अरुणाचल प्रदेश का प्रसिद्ध नृत्य है जिसे मुखौटा नृत्य भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, अनुच्छेद 368 का संबंध किससे है? तो दोस्तों अनुच्छेद 368 का जो संबंध है वो है संविधान संशोधन से। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। और संविधान संशोधन की जो प्रक्रिया है दोस्तों वो ली गई है दक्षिण अफ्रीका के संविधान से। नेक्स्ट है, हाल ही में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का नाम बदलकर क्या रख दिया गया? तो इसका जो नाम रखा था दोस्तों वो रखा था बदलाव। और जिसकी जी, जिसकी जो फुल फॉर्म है दोस्तों, बदलाव की जो फुल फॉर्म है वो क्या है, तो आप कमेंट करके बता दें। नेक्स्ट है, आशा की धातु किसे कहा जाता है? तो आशा की धातु कहा जाता है दोस्तों यूरेनियम को। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, यूरेनियम। और बात करें फ्यूचर भविष्य की धातु किसे कहा जाता है तो वो कहा जाता है टाइटेनियम को। नेक्स्ट है, रुपए चिन्ह की रचना किसने की? तो दोस्तों रुपए चिन्ह की जो रुपए पर साइन बना होता है, ऐसे रुपए का जो साइन बना होता है, इसकी जो रचना करी थी वो उदय कुमार के द्वारा करी गई थी। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, उदय कुमार। नेक्स्ट है, टांकरी क्या है? तो दोस्तों आपने पढ़ा होगा टांकरी और शारदा लिपि के बारे में। तो क्या है दोस्तों, ये एक प्रकार की लिपि है। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, एक प्रकार की लिपि यानी कि ये स्क्रिप्ट। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश की सबसे उपजाऊ घाटी कौन सी है? तो सबसे उपजाऊ घाटी की बात करें तो वो है बल्ह घाटी, और कहाँ है ये? है मंडी डिस्ट्रिक्ट में। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, बल्ह घाटी। नेक्स्ट है, मकोड़ी जोत किस जिले में स्थित है? तो मकोड़ी जोत है कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट, नाहन शहर की स्थापना किसने की थी? तो नाहन शहर की स्थापना करी गई दोस्तों करम प्रकाश के द्वारा। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, करम प्रकाश। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश व कुछ अन्य राज्यों में प्रचलित बेगार से क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों बेगार जो थी यह पुराने समय में बिना मजदूरी बिना मजदूरी दिए दोस्तों मजदूरी करवाई जाती थी, यानी कि बिना पैसों के काम करवाना। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, मजदूरी दिए बिना जबरन कार्य करवाना। नेक्स्ट है, मेक इन इंडिया का लोगो क्या है? तो जो मेक इन इंडिया प्रोग्राम है दोस्तों, ये भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा शुरू किया गया था। इसका जो लोगो है वो है शेर। नेक्स्ट है, भारतीय करेंसी नोटों के पिछले भाग पर कितनी भाषाएं मुद्रित होती हैं? तो ये होती हैं पंद्रह। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, फिफ्टीन। नेक्स्ट है, भारत में वस्तु और सेवा कर कब शुरू किया गया? तो दोस्तों जीएसटी कब लागू किया गया भारत में? तो ये किया गया था एक जुलाई 2017 को। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। इसका सही आंसर है एक जुलाई 2017। सबसे पहले आसाम स्टेट में दोस्तों जीएसटी को शुरू किया गया था। नेक्स्ट है, एलईडी का पूर्ण रूप है। दोस्तों एलईडी का जो पूर्ण रूप है वो है light emitting diode. Option A correct हो जाएगा। और बात करें एलसीडी की तो उसका होता है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। नेक्स्ट है, किस महाद्वीप से तीनों काल्पनिक रेखाएं कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा गुजरती हैं? तो दोस्तों ये है अफ्रीका महाद्वीप, इससे तीनों रेखाएं गुजरती हैं। और बात करें भारत की तो उससे गुजरती है दोस्तों कर्क रेखा, यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भारत से गुजरती है, भारत के आठ राज्यों से। नेक्स्ट है, सन 2019 में, तो दोस्तों ये था उस समय का करंट अफेयर का क्वेश्चन, तो ये अभी पढ़ के फ़ायदा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनेक्टिंग इंडिया निम्नलिखित में से किसकी टैगलाइन है? तो ये है दोस्तों बीएसएनएल की। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, बीएसएनएल।
नेक्स्ट है, शब्द संक्षेप इरडा में डी किसे रिप्रेजेंट करता है? तो दोस्तों इरडा की फुल फॉर्म है insurance regulatory development authority of India. यह दोस्तों इसका ऑप्शन डी से डिनोट होता है डेवलपमेंट, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। इसकी स्थापना हुई थी सन 2000 में दोस्तों, और यह पूरे देश में जो इंश्योरेंस है उसकी निगरानी करता है, इंश्योरेंस सेक्टर की निगरानी करता है। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के प्राचीनतम निवासी कौन थे? तो प्राचीनतम निवासी थे दोस्तों कोल, ऑप्शन ए सही हो जाएगा कोल। सबसे पहले ये जाति आई, उसके बाद आए खस। नेक्स्ट है दोस्तों, सर्वप्रथम नोबेल पुरस्कार किस वर्ष दिया गया? नोबेल पुरस्कार सर्वप्रथम दिया गया था 1901 में दोस्तों। जो अल्फ्रेड नोबेल थे उनकी मृत्यु के पाँचवें वर्ष के बाद दिया गया था नोबेल का पुरस्कार। और दोस्तों जो नोबेल पुरस्कार है यह अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में दिया जाता है, जिन्होंने एक विस्फोटक जो डायनामाइट था उसका आविष्कार करा था। नेक्स्ट है, पंचम वेद किस ग्रंथ को कहा जाता है? तो पंचम वेद कहा जाता है दोस्तों महाभारत को, ऑप्शन बी सही हो जाएगा महाभारत। नेक्स्ट है, भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो भारत की स्वतंत्रता के समय जो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे वो थे क्लीमेंट एटली, ऑप्शन ए सही हो जाएगा क्लीमेंट एटली। नेक्स्ट है, पठार से क्या अभिप्राय है? तो दोस्तों पठार क्या होता है? पठार होता है ऊंचे धरातल वाली जमीन का चौड़ा विस्तार, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, इसको पठार कहा जाता है। नेक्स्ट है, सात बहनें नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो दोस्तों जो सात बहनों के नाम से प्रसिद्ध हैं, जो पूर्वोत्तर के भारत के सात राज्य हैं, ऑप्शन ए सही हो जाएगा पूर्वोत्तर के राज्य, जिसमें दोस्तों सिक्किम और वेस्ट बंगाल को इंक्लूड नहीं किया जाता है और बाकी अन्य को इंक्लूड किया जाता है, जैसे असम हो गया आपका, अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, नागालैंड, इन सभी को इंक्लूड किया जाता है और मेजर स्टेट असम जो है उसको भी इंक्लूड किया जाता है। नेक्स्ट है, मौलिक अधिकारों को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो दोस्तों ये लिया गया है, जो मौलिक अधिकार थे ये लिए गए हैं अमेरिका के संविधान से, यूएस के, ऑप्शन डी सही हो जाएगा अमेरिका। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो हमने HP TET arts previous year का पेपर सॉल्व कर लिया है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना। Thanks for watching, God bless you all.